चुनाव आयोग आज दोपहर तीन बजे लोकसभा चुनाव की तारीख का ऐलान करेगा और चुनाव आयोग लोकसभा के साथ साथ चार राज्यों के विधानसभा चुनाव की भी घोषणा करेगा। इसके साथ ही पूरे देश में आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू हो जाएगी। इस दौरान उनके साथ दोनों चुनाव आयुक्त मौजूद रहेंगे, यानी मुख्य चुनाव आयुक्त के साथ। और 2019 के लोकसभा चुनाव की अगर बात करें तो चुनाव आयोग ने 10 मार्च 2019 को चुनाव की तारीखों की घोषणा की थी और चुनाव आयोग द्वारा सात चरणों में 2019 के चुनाव कराए जाने की घोषणा की गई थी। ये चुनाव 11 अप्रैल से 19 मई तक चले। सभी चरणों की वोटों की गिनती एक साथ 23 मई को हुई थी। तो चुनाव की रणभेरी आज बज जाएगी और तीन बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, उसमें विस्तार से बताया जाएगा कितने चरणों में चुनाव होगा, कब नतीजे आएंगे और कब कब मतदान होगा। तो 24 की लड़ाई में कौन किस पर भारी पड़ेगा, ये तो राजनीतिक पार्टियां अपनी अपनी तैयारियों में जुटी हैं, लेकिन चुनाव आयोग भी अब पूरी तैयारी कर चुका है और अब महज तारीखों का ऐलान कुछ ही घंटों में हो जाएगा और 2024 के चुनाव का बिगुल बज जाएगा। तो लोकसभा का रण अगर देखें, 2014 में नौ चरण में चुनाव हुआ था, 16 मई को नतीजे आए थे। तो 2024 की तैयारी की अगर बात करें तो कुल वोटर छियानवे करोड़ पिचासी लाख एक हजार तीन सौ अट्ठावन है। इसमें महिला वोटर सैंतालीस करोड़ से, पुरुष वोटरों की अगर बात करें तो उनचास करोड़ सत्तर लाख अठहत्तर हजार सात सौ इक्यानवे है। तो 2019 के जो चुनाव है वो सात चरण में हुए थे और नतीजे 23 मई को आए थे। बीजेपी ने दो सौ सड़सठ नए दलों की, यानी भारतीय जनता पार्टी की अगर बात करें तो पूरी तरह से एक्टिव दिखाई दे रही है। चौदह के चुनाव, उन्नीस के और अब चौबीस की बारी है। दावा किया जा रहा है हैट्रिक का। दूसरी तरफ इंडिया अलायंस है जो बीजेपी के विजय रथ को रोकने की पूरी कोशिश कर रहा है। और अब कौन किस पे भारी पड़ेगा ये तो नतीजे बताएंगे, लेकिन उससे पहले सबकी अपनी अपनी तैयारी है। एक तरफ भारतीय जनता पार्टी यानी एक तरफ एनडीए का कुनबा है, दूसरी तरफ इंडिया अलायंस। बीजेपी का दावा इस बार 400 पार का है, तो मुकाबला बेहद रोचक रहने वाला है। एक तरफ मुद्दों की बात करें तो धारा 370, उत्तर प्रदेश की कानून व्यवस्था, विकास की बात, राम मंदिर, सीएए और कई ऐसे मुद्दे हैं जो सत्ता पक्ष की तरफ से गिनवाए जा रहे हैं उपलब्धियों के तौर पे। दूसरी तरफ विपक्ष है, जब उसके चश्मे से देखा जाता है तो फिर कानून व्यवस्था, बेरोजगारी, महंगाई, इनको आधार बना के इन मुद्दों को सरकार को घेरने की रणनीति बनाई जा रही है।
लेकिन कौन किस पे भारी पड़ेगा ये नतीजे तय करेंगे। लेकिन नतीजों से पहले आज चूंकि तारीखों का ऐलान हो जाएगा कि कितने चरण में चुनाव होगा, कब कब चुनाव होगा, कब मतगणना होगी, कब नतीजे आएंगे, सारी तस्वीर अब से कुछ घंटों बाद साफ हो जाएगी। तो 24 के मुद्दों की बात करें तो मोदी की गारंटी और विपक्ष की बात करें तो जातीय जनगणना पे वो सरकार को घेर रही है। उधर एनडीए ने चूंकि सीएए लागू किया है, इसको भुनाया जा रहा है और इंडिया अलायंस बेरोजगारी के मुद्दे को आधार बना के सरकार को घेर रहा है। ये मुद्दे रहने वाले हैं। राम मंदिर एक मुद्दा, चूंकि बीजेपी के संकल्प पत्र में इसका ऐलान था, मंदिर बन चुका है। उधर महंगाई का मुद्दा विपक्ष उठा रहा है। एनडीए के पाले में एक और अहम मुद्दा है जनभावना से जुड़ा हुआ, जो तीन धारा 370 है और इंडिया अलायंस एमएसपी की बात कर रहा है किसानों के लिए। तो मोदी की कूटनीति है एक तरफ, दूसरी तरफ वादा खिलाफी का आरोप विपक्ष लगा रहा है। ये 24 की पिक्चर है। तो मोदी का परिवार और ईवीएम हटाओ, चूंकि निजी हमले भी किए जा रहे हैं, तो एक तरफ मोदी की गारंटी का जिक्र किया जा रहा है, दूसरी तरफ जातीय जनगणना को मुद्दा बना के सरकार को घेरा जा रहा है। सत्ता पक्ष की तरफ से सीएए को भी उपलब्धि के तौर पे पेश किया जा रहा है, जबकि इंडिया अलायंस बेरोजगारी को आधार बना के सरकार को घेर रहा है। तो राम मंदिर बनाम महंगाई, कौन सा मुद्दा किस पे भारी, ये चुनाव के नतीजे तय करेंगे। इसके अलावा धारा 370 बनाम एमएसपी, यानी एक तरफ ये उपलब्धि, दूसरी तरफ एमएसपी का जिक्र विपक्ष अब भी कर रहा है। तो एक तरफ मोदी की कूटनीति, दूसरी तरफ विपक्ष का वादा खिलाफी का आरोप। अब जनता के बीच में किसकी बात का कितना असर होगा ये तो नतीजे बताएंगे, लेकिन अब से कुछ घंटों बाद चुनाव को लेकर तस्वीर साफ हो जाएगी। चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस है 3 बजे और उसमें विस्तार से बता दिया जाएगा कितने चरणों में चुनाव होगा, कब चुनाव होगा, कब मतगणना होगी, कब नई सरकार का गठन होगा। तो नजर इस पे सबकी रहेगी कि क्या एक बार फिर हैट्रिक लगेगी, यानी तीसरी बार क्या एनडीए सरकार बना पाएगी या फिर विपक्षी खेमा रोक पाएगा। सीटों का गणित क्या होगा। एक तरफ 400 पार का नारा, दूसरी तरफ विपक्ष थोड़ा बिखरा हुआ नजर आता है, असमंजस की स्थिति भी नजर आती है कि सीटों के बंटवारे को लेकर दिल्ली में साथ है तो पंजाब में नहीं, पश्चिम बंगाल में अकेली है ममता तो यूपी में एक सीट उनके लिए आरक्षित कर दी, उनके लिए एक सीट छोड़ दी। तो क्या कोई, चूंकि एक अभी तक yogiadityanath लगातार ताबड़तोड़ रैलियां उत्तर प्रदेश में कर रहे हैं, लेकिन akhilesh yadav, राहुल गांधी या किसी दूसरे दल के नेता को अभी उस स्तर पे नहीं देखा गया।
और दिल्ली से हमारे साथ हमारे संवाददाता पीयूष है, गाजियाबाद से जितेंद्र गौतम है, सुमित सैनी भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं। पहले दिल्ली का रुख करते हैं पीयूष, चूंकि अब से कुछ घंटों में ही चुनाव आयोग की प्रेस कॉन्फ्रेंस है, आज तस्वीर साफ हो जाएगी।
बिल्कुल, अगर हम बात करें तो चुनाव आयोग करीब तीन बजे के आसपास विज्ञान भवन में एक महत्वपूर्ण प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा और कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के तारीखों के ऐलान के साथ साथ कुछ राज्यों के विधानसभा चुनाव की तारीखों का भी ऐलान आज चुनाव आयोग की ओर से किया जा सकता है।
हम्म।
इसके साथ ही आज से ही जैसे ही लोकसभा चुनाव की तारीख का ऐलान चुनाव आयोग की ओर से किया जाएगा, वैसे ही आचार संहिता भी लग जाएगी।
हम्म।
और जिस तरीके से चुनाव आयोग ने इस बार तैयारी की है, आपने देखा होगा कि तमाम राज्यों का दौरा चुनाव आयोग के तमाम अधिकारियों ने हाल फिलहाल में किया था। इसके साथ ही केंद्र शासित प्रदेशों का भी दौरा चुनाव आयोग के अधिकारियों की ओर से किया गया है। इस बार किसी भी तरीके से चुनाव में गड़बड़ी ना हो, इसको लेकर तमाम जो एहतियात हैं वो बरते जा रहे हैं।
हम्म। जी।
इसके साथ ही चुनाव आयोग इस बार जानकारी देगा कि कितने चरणों में ये चुनाव कराए जाएंगे, क्योंकि बताया जा रहा है करीब सात से आठ चरणों में जो लोकसभा के चुनाव है वो कराए जा सकते हैं।
हम्म।
इसके साथ ही जो संवेदनशील इलाके हैं वहां पर किस चरण में चुनाव कराने हैं, इसको लेकर भी चुनाव आयोग आज जानकारी दे सकता है।
ठीक। हम्म।
इसके साथ ही कितने अर्धसैनिक बलों के टुकड़ों की तैनाती होगी, कितने युवा मतदाता है, कितने पुरुष मतदाता है, कितने महिला मतदाता है, कितने दिव्यांग मतदाता हैं, इसके साथ ही नए वोटर्स कितने हैं, इसके बारे में भी चुनाव आयोग आज जानकारी देगा।
हम्म। ठीक है, ठीक है पीयूष, बिल्कुल, यानी विस्तार से जानकारी देगी।
इसके साथ ही पोस्टल बैलेट को लेकर भी चुनाव आयोग जानकारी देगा कि।
मैं दोबारा आपके पास आता हूं। मेरठ से अतुल भी हमारे साथ है। अतुल, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का सबसे अहम मुद्दा इस चुनाव में क्या रहने वाला है और किसकी क्या तैयारी, कौन किस पे भारी नजर आ रहा है?
देखिए, कहा जा सकता है कि चुनाव आयोग जिस तरह से महत्वपूर्ण बैठक करने जा रहा है, प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहा है, उसके बाद चुनाव की तारीख का ऐलान होगा। कहा जा सकता है आचार संहिता आज, आज से लागू हो सकती है। उसी के साथ अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं चुनाव आयोग की तरफ से सारी तैयारियां कर ली गई हैं। पश्चिम उत्तर प्रदेश की बात की जाए, सभी जिलों में अगर बात की जाए तो चुनाव आयोग के अधिकारियों की तरफ से बैठक की जा चुकी है, सभी तैयारियों का जायजा लिया जा चुका है। उसी के साथ अगर मेरठ की बात की जाए तो चारों तरफ व्यवस्थाएं चाक चौबंद है, प्रशासन की तरफ से सारी व्यवस्थाएं हो चुकी है। उसी के साथ अगर बात की जाए जो पार्टियों की अगर बात की जाए, भारतीय जनता पार्टी और जिस तरह से गठबंधन की बात की जाए, गठबंधन कहीं ना कहीं चुनाव से पहले ही बिखरता हुआ नजर आया था।
हम्म। हाँ। ठीक।
उसी के साथ अगर बात की जाए तो कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि आज की महत्वपूर्ण जो बैठक है उसमें क्लियर होगा कि चुनाव कब है, चुनाव की तारीख का ऐलान हो सकता है।
हाँ। ठीक है। जितेंद्र, गाजियाबाद में किस तरह की तैयारियां, चूंकि अब कुछ ही घंटों बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ हो जाएगा किस तारीख में कौन से चरण में कहां चुनाव होगा।
काट दे। एडीजी कहाँ है? अभी रुक जा। ओए एडीजी किधर है? एडीजी सुन, अरे।
जितेंद्र, आवाज नहीं आपकी आ रही, आपकी आवाज नहीं आ रही, मैं दोबारा आपके पास आऊंगा। लेकिन सुमित सैनी भी हरिद्वार से हमारे साथ। सुमित, चूंकि हरिद्वार धार्मिक नगरी है, लेकिन हम पूरे उत्तराखंड के संदर्भ में जब बात करते हैं तो अब तो यूसीसी भी अब यहाँ पे आ चुका है, उसके अलावा भी कई मुद्दे हैं, लेकिन सबसे अहम फैक्टर इस चुनाव में क्या बनने वाला है? सुमित।
सुमित तक भी आवाज नहीं जा रही, फिर कोशिश करेंगे उनसे संपर्क हो। लेकिन अभी आप एक पिक्चर आप अगर देखें ग्राफिक्स के जरिए तो देखिए यूपी के वोटर्स की जब हम बात करते हैं तो इसमें पुरुष वोटर आठ दशमलव एक चार करोड़ हैं, जबकि महिलाओं की बात करें तो सैतालीस दशमलव एक पांच करोड़। पीयूष, चूंकि मुद्दों की अगर बात करें तो ये चुनाव तय कर देगा कि मोदी की गारंटी काम आ रही है या विपक्ष जो बेरोजगारी की बात करता है, महंगाई की बात कर रहा है, या फिर कानून व्यवस्था और कई दूसरे मुद्दे, एमएसपी का भी मुद्दा उठाया जा रहा है, वो मुद्दे हावी है या फिर सरकार की उपलब्धियां हावी रहने वाली हैं? पीयूष,
विपक्ष के नेता इस बात को माने या ना माने, लेकिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस माइंडसेट को सेट कर दिया है कि सभी लोग इस बात को जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी इस बार रिपीट करने जा रही है या एनडीए के साथ सरकार बनाने जा रही है। सवाल इस बात पर टिका हुआ है कि कितनी सीटें इस बार भारतीय जनता पार्टी लेकर आएगी। और कहीं ना कहीं आपने देखा कि तमाम सर्वे की रिपोर्ट आई, तमाम जो बीजेपी के नेताओं ने दावा किया और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 400 प्लस का नारा दिया है, यानी कि एनडीए के साथ 400 प्लस और बीजेपी अकेले दम पे 370। भारतीय जनता पार्टी की इस बार की कोशिश है कि तमाम विषयों को लेकर जनता के बीच में जाया जाए। पिछले 9-10 सालों में जो भारतीय जनता पार्टी ने काम किया है, जो केंद्र की सरकार ने 8-9 सालों में काम किया है, उसको किस तरीके से जनता के बीच में लेकर जाया जाए। खासतौर पे महिलाओं के लिए जो योजनाएं लाई गई, मुस्लिम महिलाओं के लिए जो काम किया गया, इसके साथ ही धुएं से किस तरीके से मुक्ति दिलाई गई, तो तमाम जो योजनाएं हैं उसके बारे में तो बताया ही जाएगा, लेकिन उन बातों को भी बताया जाएगा जो प्रमुख एजेंडे में रहा है भारतीय जनता पार्टी के।
हम्म,
चाहे सीएए की बात करें, सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट की बात करें, हाल फिलहाल में वो भी लागू कर दिया गया। इसके साथ ही राम मंदिर की बात करें, उसको भी बनवा दिया गया।
जी ठीक है,
यानी कि भारतीय जनता पार्टी की इस बार कोशिश है कि विकास के मुद्दे को लेकर जनता के बीच में बीजेपी इस बार जाए।
हाँ ठीक है, विकास का मुद्दा लेके जनता के बीच भारतीय जनता पार्टी जाएगी। सुमित हरिद्वार से हैं। सुमित, सबसे बड़ा अहम मुद्दा क्या रहने वाला है इस बार लोकसभा चुनाव में उत्तराखंड में?
बिल्कुल, उत्तराखंड की अगर बात करें तो उत्तराखंड में जो सबसे बड़ा मुद्दा यूसीसी है, क्योंकि यूसीसी को लेकर बीजेपी जो पहला जो पहला प्रदेश है जो पूरे भारत में जिसमें यूसीसी लागू की गई है, उसको लेकर वो बड़ा मुद्दा है। और कहीं विपक्ष की बात करें तो विपक्ष की तरफ से जो मुद्दे हैं वो बेरोजगारी को लेकर मुद्दे हैं और दोनों तरफ से मिले जुले मुद्दे हैं। मेन विकास और विकास का जो मॉडल है और राम मंदिर का मुद्दा भी बिल्कुल लगातार जो बीजेपी लगातार से बता कर रही है। उत्तराखंड में अभी तक जो है पांच लोकसभा पांच सीटों पर चुनाव होना है, जिसमें से भारतीय जनता पार्टी द्वारा पांचों सीटों की घोषणा कर दी गई है प्रत्याशियों की।
हम्म,
congress के द्वारा भी तीन सीटों पर घोषणा की गई है।
ठीक
इसको लेकर हरिद्वार, अगर हरिद्वार लोकसभा सीट की बात करें तो यहाँ पर अभी तक तो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो, जो घोषणा की गई है उसमें जो प्रत्याशी बनाए गए हैं पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत बनाए गए हैं।
जी,
अब congress की तरफ से यहाँ पर घोषणा नहीं की गई है, लेकिन जो निर्दलीय विधायक है उमेश कुमार, उमेश कुमार ने यहाँ पे पिछले लंबे समय से जो दावेदारी की हुई है, यहाँ से लोक, लोकसभा प्रत्याशी भी है, वो लोकसभा चुनाव लड़ेंगे।
हम्म।
तो उससे भी जो हरिद्वार का जो चुनाव है, हरिद्वार लोकसभा सीट का, ये भी बड़ा गरमाया हुआ चुनाव है।
ठीक ठीक है, वो दिलचस्प होते, होता हुआ दिखाई दे रहा है। जितेंद्र, गाजियाबाद के सबसे अहम मुद्दा क्या इस चुनाव में रहने वाला?
हाँ जी बिल्कुल, देखिए अगर गाजियाबाद की बात करें तो इसको बीजेपी का गढ़ भी कहा जा सकता है और जिस तरह से राम मंदिर बनाया गया है, इसके अलावा दिल्ली एनसीआर गाजियाबाद में जिस तरह से हाईवे बनाए गए हैं, उसके बाद विकास के मुद्दे को लेकर यहाँ की जो जनता की मांग है वो एक तरफ बिल्कुल साफ तौर पर दिखाई दे रही है।
हम्म।
और विपक्ष की अगर बात करें तो विपक्ष गाजियाबाद में नामात्र के लिए रह गए हैं, न ही कोई विरोधी दल गाजियाबाद में दिखाई दे रहा है मौजूदा सरकार के खिलाफ।
ठीक है, बहुत शुक्रिया जितेंद्र आपका भी, सुमित आपका भी और पीयूष आपका भी बहुत शुक्रिया। तो अब चूंकि चुनाव की तारीख का ऐलान होने को है और आ, कुछ ही घंटों में तारीखों का ऐलान हो जाएगा, पूरा शेड्यूल सामने आ जाएगा कि कितने चरणों में चुनाव होगा, कौन से चरण में कहां चुनाव होगा, कब नतीजे आएंगे, सारी तस्वीर कुछ घंटों में साफ हो जाएगी। 24 के चुनावी मुद्दों की बात करें तो एक तरफ एनडीए जो राम मंदिर के मुद्दे को भी भुना रही है, दूसरी तरफ इंडिया अलायंस है जो महंगाई के मुद्दे को आधार बना के सरकार को घेर रहा है। उधर धारा 370 की उपलब्धि है और इधर एमएसपी को लेकर सरकार को विपक्ष घेर रहा है। ये इन मुद्दों के इर्द गिर्द चुनाव जो है 24 का रहने वाला है। एक तरफ प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की कूटनीति है, दूसरी तरफ विपक्ष का वादा खिलाफी का आरोप है। तो कौन किस पे भारी पड़ेगा ये आने वाले दिनों में तस्वीर साफ होगी। लेकिन अब सभाओं का दौर जारी है, सम्मेलन किए जा रहे हैं, समीक्षाएं की जा रही हैं, फीडबैक लिए जा रहे हैं, रणनीति बनाई जा रही है, मंथन किया जा रहा है और मुद्दे सेट किए जा रहे हैं कि किन मुद्दों को आधार बना के इस चुनाव में जाना है। एक तरफ सरकार की उपलब्धियां होंगी और दूसरी तरफ विपक्ष, विपक्ष जो है वो उन कमियों को रखेगा, उन खामियों को रखेगा जिसके जरिए सरकार को घेरा जा सकता है।